आप सबको मेरा नमस्ते। आ, ये सेशन में मैं आपके साथ पहले 1000 दिन के महत्व के बारे में बताऊंगी। जैसे आप लोग, आप सबको मालूम है कि हम भारत में बहुत काम कर रहे हैं कुपोषण पे, और अभी लास्ट थोड़े वर्षों में हम लोग ने पहले 1000 दिन पे बहुत काम करना चालू किया है। तो पहले 1000 दिन मतलब क्या? पहले 1000 दिन मतलब जैसे बच्चे माँ का गर्भ धारण होता है, बच you know बच्चा रहता है पेट में, तब से लेके लगभग 2 साल तक जब भी बच्चा होता है उसको हम लोग पहला पहले 1000 दिन कहते हैं। उसका महत्व ये है कि पहले तो 9 महीना बच्चा मैन्युफैक्चरिंग होता है। मैन्युफैक्चरिंग मतलब वो उसके पूरे जो स्पेयर पार्ट्स है वो बनते हैं, उसके मेदू बनता है, उसका फेफड़ा बनता है, उसका जो गुर्दे है, उसका कलेजी है, you know उसका मस्तिष्क है, एवरीथिंग जो चमड़ी है, बाल है, वो सब उसके पहले 9 महीने में बन रहे हैं। और 9 महीने के बाद जो पहले 6 महीने हैं उसमें बच्चे की हाइट और वेट, जो वज़न है और उसकी जो लंबाई है वो बहुत ही आ, आ, बहुत ही फास्ट मात्रा में बढ़ती है, वो बहुत ही आ, इतनी फटाफट बढ़ती है कि अगर 6 महीने में बच्चे को अगर हम लोगों ने आ, अच्छी तरह माँ का स्तन का दूध नहीं दिया तो वो बच्चे का not only weight कम हो जाता है लेकिन उसकी हाइट पे भी असर होता है। तो आपको अगर बच्चे को लंबा करना हो, उसको वज़न उसका बढ़ाना है, तो पहले 6 महीने आपको माँ के स्तन स्तन के दूध पे बहुत ध्यान देना पड़ेगा। आपको बरोबर ध्यान देना पड़ेगा कि माँ का दूध बच्चे के पेट तक पहुँच रहा है कि नहीं। और आफ्टर 6 मंथ्स है आपका कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग which is पूरक आहार। ना पूरक आहार में आ, ये बहुत ध्यान रखना ज़रूरी है कि बच्चे को आ, कितनी बार खाना देना है, आ, क्या खाना चालू करना है, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, आ, तो वो आपको ध्यान में रखना है। आ, और कितनी कितनी बार भी देना है, क्या देना है और आ, कौन सा फूड ग्रुप चालू करना है, कौन से कौन से फूड ग्रुप है उनमें से कौन सा फूड ग्रुप पहले चालू करना है और कितनी मात्रा में देना है, ये तो बताना ही है। ऑफ कोर्स माँ को ये तो जानना ज़रूरी है, लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि कैसे बनाना है, क्योंकि हम हम लोग भारत में देखते हैं सब जगह, बहुत जगह पे हम लोग प्रोजेक्ट कर रहे हैं और देख रहे हैं कि माँ बहुत पतला पानी जैसा चावल दे रही है, चावल का पानी दे रही है, दाल का सिर्फ पानी दे रही है। अगर पानी जैसा देंगे तो बच्चा पानी जैसा पतला ही रहेगा। You know अगर आपको उसको मोटा करना है, उसको लंबा लंबाई में उसको बढ़ाना है, तो उसका जो कंसिस्टेंसी है, उसकी जो आ, कैसे बनाना वो माँ को सिखाना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। तो वो आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि अगर छः महीने के बाद हम लोगों ने अच्छी तरह खाना बच्चे को नहीं दिया तो बच्चे का वज़न तो कम होगा ही, लेकिन उसकी हाइट जो बढ़ती है वो भी बढ़, कम हो जाएगी। और उसका महत्व क्या है पहले हज़ार दिन का कि लगभग पहले दो तीन साल में बच्चे की हाइट और वज़न तो बढ़ता ही है, लेकिन उसका जो मस्तिष्क है, हाँ, मस्तिष्क भी बहुत ही मात्रा में बढ़ता है, you know पहले दो पहले हज़ार दिन में। तो ये उसका महत्व है। दूसरा ये है कि अगर हम लोगों ने पहले एक दो साल में कुछ ध्यान नहीं दिया और ये सपोज़ ये बच्चा नाटा हो गया या बच्चे का वज़न बहुत कम हो गया, तो उसका जो नाटापन है उसको बच्चे को बाहर निकालने के लिए, नाट नाटेपन से बाहर निकालने के लिए बहुत ही बहुत ही मुश्किल है उसको, you know. तो उसको हम लोग बोलते हैं इरिवर्सिबल स्टंटिंग। इरिवर्सिबल स्टंटिंग मतलब कितना भी आप कोशिश करो लेकिन वो बच्चा जो नाटा हो गया उसको बाहर निकालना बहुत ज़रूरी है, स्पेसिफिकली आफ्टर दो साल के बाद, ठीक है। इनफैक्ट मेरे जो प्रोग्राम में मैंने तो देखा है कि पहले दो तीन महीने में अगर बच्चे को नाटेपन से बाहर नहीं निकाला माँ के दूध से, आ, तो फिर वो बच्चा बहुत ही डिफ़िकल्ट, आफ्टर तीन चार महीने के बाद भी उसका हाइट बढ़ाना बहुत डिफ़िकल्ट करो, बहुत ही नीचे है हाइट में, ठीक है। तो आपको सब आ, वो ध्यान रखना है कि मदर को न्यूट्रिशन को तो ऑफ कोर्स इम्पोर्टेंट है, प्रोटीन का एक्चुअली। बच्चे का वज़न आपका बर्थ वेट सवा तीन किलो जितना होना चाहिए एज़ पर डब्ल्यू एच ओ के हिसाब से, और और बच्चे का वज़न जितना बढ़ना चाहिए डब्ल्यू एच ओ के हिसाब से, वो मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे कितना बढ़ना चाहिए। वो मेरा एक पूरा प्रेजेंटेशन है, तो वो मैं आपको बताऊंगी कि कैसे उतना कितना वज़न बढ़ना चाहिए और कैसे उसको नापना चाहिए, कैसे उसको जांचना चाहिए, बच्चे का वज़न बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है, तो मैं आपको वो डिटेल में दिखाऊंगी। और आ, बाकी तो यही है कि आपको पहले हज़ार दिन का महत्व बहुत ही, अगर आपको बच्चा इंटेलिजेंट चाहिए, you know याद शक्ति में अच्छा चाहिए, लंबा चाहिए, तो आपको पहले हज़ार दिन पे बहुत ही फोकस करना है। इनफैक्ट मैं तो बताऊंगी कि प्रेगनेंसी और पहले साल, बस वो दो साल, वो नौ महीना प्रेगनेंसी का और एक साल बच्चे का, वहाँ तक आप ध्यान दीजिए और देखिए आप बच्चे कैसे आपके बढ़ते हैं, ठीक है। Thank you.
जीवन के पहले 1000 दिनों के महत्व पर बने स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। इस ट्यूटोरियल में हम इन दिनों में अच्छे पोषण के फायदों पर बात करेंगे। साथ ही हम सीखेंगे कि इन दिनों में शिशु का पोषण कैसे किया जाता है। इस ट्यूटोरियल में लिखे हुए कुछ जरूरी विषयों को अलग ट्यूटोरियल में समझाया गया है। ज्यादा जानकारी के लिए कृपया हमारी वेबसाइट पर जाएं। आइए पहले समझते हैं कि जीवन के पहले 1000 दिन क्या है। जीवन के पहले 1000 दिन गर्भावस्था के पहले ही दिन से शुरू होते हैं।
वे शिशु के दूसरे जन्मदिन पर खत्म होते हैं। इन 1000 दिनों में एक शिशु कितनी अच्छी तरह बढ़ता है, यह उसका भविष्य भी तय करता है। यदि अच्छी तरह से पोषण दिया जाए तो शिशु का भविष्य स्वस्थ हो सकता है। शिशु के शुरुआती विकास के लिए अच्छा पोषण जरूरी है। यह शिशु को बढ़ने, सीखने और सफल होने में सक्षम बनाने में एक मूलभूत भूमिका निभाता है। आइए पहले 1000 दिनों में हर स्तर पर पोषण की जरूरत पर बात करें। पहला चरण गर्भावस्था है। गर्भावस्था के तीसरे सप्ताह से भ्रूण का दिमाग बढ़ने लगता है। इसके बाद यह पूरी गर्भावस्था के समय बहुत तेज गति से बढ़ता है। ज्यादातर माओं को इस समय अपनी गर्भावस्था के बारे में पता भी नहीं होता है। इसलिए सभी महिलाओं को उनकी प्रजनन उम्र में अच्छे भोजन का सेवन करना चाहिए। गर्भावस्था की योजना बना रही महिलाओं के लिए यह विशेष रूप से जरूरी है। गर्भावस्था से पहले स्वस्थ जीवन शैली, शरीर में फैट और मांसपेशियों का प्रतिशत जरूरी है। अन्य ट्यूटोरियल में किशोरावस्था और पूर्व गर्भावस्था के पोषण के बारे में बताया गया है। ज्यादा जानकारी के लिए कृपया हमारी वेबसाइट पर जाएं। तीसरी तिमाही के समय दिमाग की कोशिकाएं फैट की एक परत से ढकी होने लगती है। इसे माइलिन शीथ कहते हैं। यह दिमाग की कोशिकाओं के बीच से संदेशों को जल्दी से भेजने में मदद करता है। सातवें महीने तक भ्रूण का दिमाग बड़ी उम्र के इंसान के दिमाग जैसा रूप लेने लगता है। सातवें, आठवें और नौवें महीने में भ्रूण के दिमाग का तेजी से विकास होता है। यह तेज गति एक चीज के बिना संभव नहीं है। यह वह पोषण है जो शिशु को माँ के खाने से मिलता है। माँ का आहार शिशु के शरीर में फैट और मांसपेशियों का प्रतिशत तय करता है। यह शिशु की खाने की पसंद भी तय करता है। माँ को अलग-अलग तरह के पोषण तत्वों से भरपूर मौसम और जगह के हिसाब से खाने को खाना चाहिए। उसके शरीर में भरपूर मात्रा में आयरन, फोलेट और कैल्शियम मौजूद होना चाहिए। गर्भावस्था के समय आयोडीन के चीजों को लेना जरूरी है। उसे भरपूर प्रोटीन, अच्छे फैट और जरूरी पोषक तत्व खाने चाहिए।
इन पोषक तत्वों के स्रोत इसी श्रृंखला के अन्य ट्यूटोरियल में दिए गए हैं। नहीं तो दिमाग की जरूरी विकास की प्रक्रिया बाधित हो सकती है। शिशु में जन्म दोष और संज्ञानात्मक दोष भी हो सकते हैं। एक प्रसिद्ध उदाहरण न्यूरल ट्यूब दोष है। दिमाग और रीढ़ के शुरुआती विकास के लिए फोलेट, बी ट्वेल्व और कोलिन की जरूरत होती है। गर्भावस्था से पहले माँ को भरपूर मात्रा में फोलेट लेना चाहिए। इसे गर्भावस्था के शुरुआती हफ्तों में भी लेना चाहिए, वरना न्यूरल ट्यूब का विकास गलत हो सकता है। इससे दिमाग और रीढ़ की हड्डी में जन्मजात दोष हो सकते हैं। गर्भावस्था के समय माँ के वजन बढ़ने की गति शिशु के स्वास्थ्य को तय करती है। ऐसी माएँ जिनका वजन बहुत कम ना हो, उनका ज्यादा वजन बढ़ना अच्छा नहीं है। इससे बचपन में मोटापे का खतरा बढ़ जाता है। गर्भावस्था के समय मोटापा महिलाओं को गर्भावधि मधुमेह के खतरे में डालता है। इससे शिशु के जीवन में बाद में मोटे होने का और मधुमेह होने का खतरा बढ़ जाता है। गर्भावस्था के समय माँ की जीवन शैली भी एक जरूरी भूमिका निभाती है। गर्भावस्था के समय गंभीर तनाव, उदासी या हिंसा से बचना चाहिए। ऐसे नकारात्मक अनुभव एक विकासशील भ्रूण पर गहराई से असर कर सकते हैं। धूम्रपान जन्म के समय कम वजन या समय से पहले प्रसव का कारण बन सकता है। यह शिशु के जीवन में बाद में मोटापे के खतरे को भी बढ़ा सकता है। शराब और तंबाकू का सेवन नहीं करना चाहिए। पोषक तत्वों की हानि को कम करने के लिए रोगों को तुरंत रोका या इलाज किया जाना चाहिए। गर्भावस्था के 270 दिनों के बाद शैशवावस्था पहले 1000 दिनों की दूसरी अवस्था है। शैशवावस्था के दौरान शिशु का मस्तिष्क संतुलन जैसे मोटार कार्यों को विकसित करता है। यह नई यादें बनाने और बाद में उन्हें याद करने की ताकत भी विकसित करता है। इस स्तर पर नवजात शिशु की सही देखभाल की जरूरत होती है। इसी श्रृंखला के दूसरे ट्यूटोरियल में नवजात शिशु की देखभाल के बारे में विस्तार से बताया गया है। नवजात के दिमाग के बढ़ने के लिए माँ का दूध सबसे अच्छा खाना है। इसमें अलग-अलग तरह के पोषक तत्व, वृद्धि कारक और हार्मोन होते हैं। यह हर माँ और उसके शिशु के लिए खास घटकों से बना है।
बाजार में मिलने वाले कोई भी डिब्बे वाले दूध माँ के दूध के समान नहीं हो सकता। दिमाग के विकास पर इसके असर का मुकाबला नहीं किया जा सकता। माँ के दूध में उच्च स्तर का डीएचए और ईपीए होता है। ये शिशु के दिमाग के बढ़ने के लिए जरूरी है। छह महीने तक सिर्फ माँ का दूध पिलाने के कई फायदे हैं। स्तनपान कराना शिशु का दिमाग तेज होने के साथ जुड़ा है। यह ज्यादा शिक्षा प्राप्त करने और बेहतर कमाने से भी जुड़ा है। यह सभी आय के स्तरों के शिशुओं और किशोरों के लिए सच है। दिमाग का विकास सिर्फ माँ के दूध के कारण नहीं होता है। माँ के दूध पिलाने का अनुभव भी इसमें योगदान देता है। स्तनपान कराने में माँ शिशु के बीच काफी भावनात्मक बंधन और पोषण शामिल है। यह शिशु के संवेदी और भावनात्मक नियंत्रण को मजबूत करने में मदद करता है। ये ज्ञान संबंधी और सामाजिक भावनात्मक विकास दोनों के लिए जरूरी है। इन फायदों के लिए सही तरीके का इस्तेमाल करके स्तनपान कराना चाहिए। अगला, शिशु अवस्था में दिमाग के विकास पर बात करते हैं। एक शिशु का दिमाग तेजी से बढ़ता और विकसित होता रहता है। बाल्यावस्था के दौरान शिशु का दिमाग मुश्किल कामों को करने की ताकत बढ़ाता है। एक शिशु का दिमाग दिमाग की कोशिकाओं के बीच नए संबंध बनाने में व्यस्त है। इस समय जीवन में किसी भी समय की तुलना में इस तरह के संबंध तेजी से बनते हैं। इसके कई फायदे हैं। यह शिशु को तेजी से नई चीजें सीखने में मदद करता है। यह शिशु को बदलते परिवेश और परिस्थितियों के अनुकूल होने में भी मदद करता है। शिशु के जीवन के दूसरे साल में दिमाग के भाषा क्षेत्रों के कुछ हिस्सों का विकास होता है। इससे शिशु की भाषा क्षमताओं में तेज वृद्धि होती है। यह भाषा सीखने की क्षमता भी विकसित करता है और नए कौशल सीखने की क्षमता को भी। इस अवधि के दौरान पोषण बहुत जरूरी रहता है। शिशु के विकासशील दिमाग के लिए प्रोटीन, आयरन, जिंक और आयोडीन जरूरी है। अन्य जरूरी पोषक तत्व है डीएचए, ईपीए, कोलिन, बी ट्वेल्व आदि। आयरन पहले 1000 दिनों के समय दिमाग के विकास में जरूरी भूमिका निभाता है।
इन 1000 दिनों में आयरन की कमी से होने वाले नुकसान को सुधारा नहीं जा सकता। इससे पढ़ाई, लिखाई, सामाजिक और भावनात्मक स्वभाव में कमी होती है। यह भी शामिल है एक सामाजिक संपर्क और सतर्कता, चिड़चिड़ापन बढ़ जाना, जरूरत से ज्यादा सावधानी, घर में और घर के बाहर खेलों में कम रुचि। यह देखभाल करने वालों द्वारा दिए गए ध्यान और बातचीत को कम कर सकता है। यह आगे जाकर शिशु के खराब विकास का कारण बनता है। आयरन की कमी से दिमाग में रासायनिक पदार्थों को भी प्रभावित करती है। यह चिंता के उच्च स्तर से जुड़ा है और बाद में जीवन के अवसाद के साथ। इसका असर नौकरी पर भी पड़ता है। शिशुओं को आयरन से भरपूर खाना देना चाहिए, नहीं तो वे भरपूर आयरन की मात्रा नहीं लेंगे। अतः छह महीने की उम्र के बाद पूरक आहार देना जरूरी है। पहले 1000 दिनों में कुपोषण से होने वाला नुकसान हमेशा के लिए रह जाता है। इससे दिमाग तेज नहीं होता। इस जरूरी अवधि के दौरान लगातार कुपोषण के कारण कद में कमी होती है। जीवन के पहले दो वर्षों में कद के कमी या स्टंटिंग को ठीक नहीं किया जा सकता है। यह शिशु के आने वाली पीढ़ियों पर भी असर करता है। कुपोषित महिलाएं कुपोषित बेटे और बेटियों को जन्म देती है। बाद में ये कुपोषित बेटियां बड़ी होकर कुपोषित माँ बन जाती है। ऐसे में वे कुपोषण का एक चक्र बनाते हैं जो निरंतर जारी रहता है। आने वाली पीढ़ियों के कद में कमी को ठीक करने में दो से तीन पीढ़ियां लगती है। यही कारण है कि भारत में एक 19 वर्षीय महिला की औसत ऊंचाई केवल 5 फीट है। भारत में एक 19 वर्षीय व्यक्ति की औसत ऊंचाई केवल 5 फीट 4 इंच है। पहले 1000 दिनों के समय पोषण में सुधार करके इसे रोका जा सकता है। अब यह ट्यूटोरियल यही समाप्त होता है। यह स्क्रिप्ट बेला टोनी द्वारा अनुवादित है। मैं स्नेहांकिता देवगेकर अब आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद।